हिंदू लॉ को पर्सनल लॉ के नाम से भी जाना जाता है, इसे FAMILY LAW फर्स्ट के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू लॉ में हम वेरियस एक्ट्स के बारे में पढ़ते हैं, जैसे Hindu marriage act, Hindu minority and guardianship act, Hindu adoption and maintenance act etcetera. Hindu शब्द का जो उल्लेख है वो धर्म शास्त्रों में नहीं मिलता। हिंदू विधि शास्त्रियों ने विधि की जो व्याख्या की थी वो समाज, धर्म और दर्शन के आधार पर की थी। विधि की रचना में किसी राजा या विधानमंडल से नहीं, अपितु प्राचीन काल में जो समाजशास्त्री थे उनके अनुसार विधि की संरचना होती थी। प्राचीन काल में विधि को धर्म का एक बड़ा भाग माना जाता था। धर्म का अर्थ होता था धारण करना, अर्थात जो गुण, वस्तु, कार्य धारण करने योग्य हों उन्हें धर्म की कोटि में रखा जाता था। धर्म के अंतर्गत मनुष्य के सभी प्रकार के धार्मिक, नैतिक, सामाजिक, विधिक कर्तव्य आ जाते थे। हिंदू विधि क्या है? वह विधि जो हिंदुओं पर लागू होती हो हिंदू विधि कहलाती है। हिंदू विधि की सीमाएं क्या हैं? हिंदी विधि भारतीय न्यायालय द्वारा सीमाएं लागू की गई हैं एवं न्याय, साम्य, सद्विवेक के कारण जो भी समस्या उत्पन्न होती है उनके द्वारा जो विधि बनती है वो सीमा निर्धारित की गई है। हिंदू कौन होता है? हिंदू विधि हिंदुओं पे अप्लाई होती है, तो इसलिए सबसे पहले हमको यह जानना आवश्यक है कि आखिर हिंदू कौन है। भारत के अंदर हिंदू मेजोरिटी की कम्युनिटी है। हिंदू की कोई परिभाषा नहीं गई दी गई, यह धर्म है कि संप्रदाय। हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के सेक्शन 2 में हिंदू की परिभाषा दी गई है। हिंदू शब्द में वे सभी लोग सम्मिलित हैं जो धर्म से हिंदू हों और जो जन्म से हिंदू हों। जो जन्म से हिंदू हैं अर्थात जिनका जन्म हिंदू माता-पिता द्वारा हुआ हो। कहने का मतलब ये है कि एक बच्चा है जिसका जन्म हिंदू माता-पिता के द्वारा हुआ हो वह हिंदू कहलाएगा। धर्म से हिंदू अर्थात कोई क्रिश्चियन व्यक्ति है जिसने अपना धर्म छोड़कर हिंदू धर्म अपना लिया तो वह धर्म से हिंदू हो जाएगा। अवैध संतानें जिनकी माता-पिता हिंदू हों। भारत में रहने वाले बौद्ध, जैन, सिख सभी हिंदुओं की श्रेणी में आते हैं। ब्रह्म समाजी, आर्य समाजी, वीर, शैव, लिंगायत आदि भी हिंदू समाज में आते हैं।
हिंदू लॉ का जो ड्राफ्ट हुआ था वो राव कमेटी के द्वारा हुआ था और ये लेजिस्लेटिव असेंबली में 1947 में पेश की थी। ये फर्स्ट India का हिंदू पर्सनल लॉ है। इसके बाद हिंदू सक्सेशन एक्ट आया, उसके बाद Hindu minority and guardianship act आया, उसके बाद Hindu adoption and maintenance act आया। Person whom Hindu law apply. अब हिंदू लॉ किन पे अप्लाई होता है? जो जन्म से हिंदू हों या जिन्होंने धर्म परिवर्तन द्वारा हिंदू धर्म लागू कर लिया। अवैध संतानें जिनके माता पिता हिंदू हों। अवैध संतान जिनके फादर तो क्रिश्चियन है लेकिन माता हिंदू है। कहने का मतलब है कि किसी व्यक्ति, किसी हिंदू बच्चे के अगर पिता मुस्लिम या क्रिश्चियन है लेकिन अगर उसकी माता हिंदू है और उस बच्चे का लालन पोषण हिंदू विधि के अनुसार हुआ है तो वह बच्चा भी हिंदू कहलाएगा। अब sources of Hindu law, Hindu law के सोर्सेज क्या हैं? हिंदू लॉ के जो सोर्सेज हैं उनको हमने टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ancient sources and modern sources. Ancient sources में Shruti, Smriti, digest and commentaries, custom and usages आते हैं। मॉडर्न सोर्सेज में equity, justice and good consciousness, precedent and legislation आता है। सोर्सेज ऑफ हिंदू लॉ का जो फर्स्ट टॉपिक है एंशिएंट सोर्सेज, अब हम उसको डिस्कस करेंगे। श्रुति, श्रुति वेद का पर्यायवाची है। ये हिंदू विधि का महत्वपूर्ण सोर्स माना गया है। हिंदू लोगों की ये धारणा है कि जो हिंदू लॉ है वो ईश्वर की देन है। श्रुति शब्द की उत्पत्ति श्रु धातु से हुई है, जिसका अर्थ है जो कुछ सुना गया। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि प्राचीन काल में हमारे ऋषि मुनि तप किया करते थे, वो तप करते थे कई सालों तक। उसके बाद ईश्वर उनको आके दर्शन देते थे और वो जो कुछ समाज के कल्याण के लिए आवश्यक बातें होती थी उनको बता गाइड करते थे कि समाज में इस तरीके से रूल्स और रेगुलेशंस चलने चाहिए। तो जो कुछ उन लोगों ने सुना और उसके हिसाब से जो भी उन्होंने प्रथाएं चलाई वो श्रुति कहलाई। मतलब श्रुति ये है कि ऋषि मुनियों को ईश्वर द्वारा जो प्रवचन कहे गए उनको उन्होंने लेख लेखबद्ध करके एक कॉपी बना के वेदों मतलब लिख के रखा, वो कॉपी फॉर्म में लिखे गए। इसमें हैं चार वेद होते हैं हमारे, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अर्थवेद। वेदों से जानकारी मिलती है कि विवाह कितना प्रकार का आता है। सेकंड सोर्स है स्मृति। स्मृति का अर्थ है जो कुछ सुना गया हो। ये हिंदू लोगों का महत्वपूर्ण दूसरा स्रोत है। स्मृति दो प्रकार की होती है, निबंध के रूप में और कविता के रूप में। स्मृति के दो प्रकार होते हैं, धर्मशास्त्र, धर्मसून। धर्मशास्त्र वह होते हैं जो रूल्स और प्रिंसिपल्स, जिन रूल्स और प्रिंसिपल का वर्णन नारद स्मृति, मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति में मिलता है, वह धर्मशास्त्र कहलाते हैं। हिंदू विधि के अंदर विवाह, संरक्षक, संपत्ति संबंधी क्या नियम अप्लाई होंगे, इसका उल्लेख धर्मशास्त्र में मिलता है। धर्मसूत्र, गौतम, विष्णु आदि के द्वारा जिन नियमों का और सिद्धांतों का वर्णन मिलता है वह धर्मसूत्र कहलाते हैं। थर्ड, डाइजेशन एंड कमेंट्रीज, टीका व टिप्पणी। श्रुति और स्मृति का मॉडिफाइड जो रूप है वह कमेंट्रीज कहलाता है। कस्टम एंड यूजेस, प्रथा एवं रूढ़ी एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। इनमें अंतर बस इतना होता है, जो प्रथा है वो तो प्राचीन होती हैं, जो आदिकाल से चली आ रही हैं। रूढ़ियाँ हैं जो कम प्रचलित होती हैं, अर्थात जो कुछ समय पहले चालू हुई हों। टाइप्स ऑफ कस्टम, रूढ़ियाँ कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की रूढ़ियाँ होती है, पारिवारिक रीति रिवाज, जातिगत रीति रिवाज, क्षेत्रीगत रीति रिवाज। फैमिली कस्टम, फैमिली कस्टम से अर्थ ये है कि वो कस्टम जो सिर्फ एक फैमिली में अप्लाई होता हो और उस फैमिली में पीढ़ी दर पीढ़ी अप्लाई होता हो, फैमिली कस्टम कहलाता है। कम्युनिटी कस्टम जो किसी समुदाय में अप्लाई होता हो और वो प्राचीन काल से चला आ रहा है और लगातार चलता आ रहा है। क्षेत्रीगत जो पर्टिकुलर उस जोग्राफिकल एरिया में अप्लाई होता हो उसे क्षेत्रीगत कस्टम कहते हैं। Modern sources, equity, justice and good conscience, साम्य न्याय सद्भाव। लॉ मेकर्स ने हिंदू लॉ में जो कस्टम गलत थे उनको बंद किया और साम न्याय सद्भाव के आधार पे जो भी कुछ नया रूल बनाया इसके अंतर्गत वो आते हैं। जैसे सतीदाह का उन्होंने अंत किया और उससे रिलेटेड उन्होंने न्यू रूल्स और रेगुलेशंस बनाए सोसाइटी के लिए। सेकंड, प्रेसिडेंट। जब न्यायालय का कोई निर्णय भविष्य के लिए मार्गदर्शन का कार्य करता है वह पूर्व निर्णय कहलाता है। न्यायालय द्वारा दिया गया ऐसा निर्णय जो समाज के कल्याण, समाज के लिए कल्याणकारी हो, यह निर्णय supreme court, high court, privy council द्वारा दिए जाते हैं और समय-समय पे सब डिवीजन कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स इन निर्णयों को मानने के लिए बाध्यकारी होते हैं। लेजिस्लेशन, विधायन, विधायिका और विधायन। विधायन का क्या कार्य है कि विधि बनाने का। इसका ओरिजिन कहाँ से हुआ? Legislation act of parliament which have been playing a profound role in the information of Hindu law.
हिंदू लॉ के जितने भी नए अधिनियम बने हैं वो सब लेजिस्लेशन के द्वारा बनाए गए हैं, जैसे प्रेजेंट का अपना Hindu marriage act 1955, Hindu succession act 1956, Hindu adoption and maintenance act 1956, Hindu women right property act 1937, special marriage act 1954, marriage validity act 1949। Students, अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम स्कूल्स ऑफ हिंदू लॉ का टॉपिक डिस्कस करेंगे।